तो आज मेरे पास भी आ चुकी है यहाँ पे gaming chair एंड ये gaming chair मेरे पास बहुत टाइम से रखी हुई है। अराउंड इसको हो चुके हैं 5 से 6 मंथ्स। इसको वीडियो बनाने में बहुत टाइम लग गया एंड मैं चाहता था कि मैं इसकी वीडियो बिल्कुल फुर्सत से बनाऊं। अब मेरे पास काफ़ी ज़्यादा फुर्सत है, ईयर एंड होने वाला है तो इसकी वीडियो मैं बना रहा हूँ।
अरे आयुष बेटा, ईयर एंड नहीं 2023 आने वाला है, कुछ ज्यादा ही फुर्सत ले ली तुमने।
एंड मुझे क्योंकि मेरा फर्स्ट टाइम एक्सपीरियंस भी है ना gaming chair के साथ, तो मैं चाहता था कि मैं इस एक्सपीरियंस को ना प्रॉपर्ली आपके साथ शेयर कर सकूं।
हाँ, तो यहाँ पे करी ना तूने पॉइंट की बात। तो मेरा जो मेन मोटिव था वीडियो को बनाने से पहले वो ये था कि मैं आपको प्रॉपर तरीके से इस gaming chair को यूज करने के बाद, जो कि मैंने एक साल के लिए यूज करी है अब, उसके बाद अपना प्रॉपर रिव्यू दूं, जिसकी वजह से आप लोगों का पैसा बर्बाद ना हो अगर आप इसको खरीदने की सोच रहे हो तो।
बट इसका जो रिव्यू है ना या फिर इसका जो भी ओवरऑल वर्डिक्ट होगा कई महीनों के यूसेज के बाद, वो तो मैं आपके साथ डेफिनेटली शेयर कर दूंगा।
नहीं भाई देखो, अब तो ये करना ही पड़ेगा। एंड ये प्रॉपर रिव्यू है इस gaming chair का जो कि मैं आपको बता रहा हूँ, CellBell की gaming chair.
मेरा फर्स्ट एक्सपीरियंस है gaming chair के साथ, छोटा मोटा डिफरेंस बिटवीन की जो नॉर्मल ऑफिस चेयर होती है, क्योंकि मैं इससे पहले ऑफिस चेयर यूज करा करता था, एंड इसको अनबॉक्स करके इसको इंस्टॉलेशन, इसका किस तरीके से प्रोसीजर है, मुझे क्या लगा, कुछ हैसल फ्री था या फिर थोड़ा मुश्किल था as a first time user, तो वो सारी चीजें मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। तो अगर आप लोग भी अपने लिए कोई gaming chair खरीदने वाले हो ना, तो ये वाली जो वीडियो है ना बहुत ज्यादा रिलेटेबल रहेगी, ठीक है। अगर आपको gaming and PC related content में इंटरेस्ट है तो एक बार आप मेरा चैनल देखिए। अगर आपको चैनल अच्छा लगता है तो मेरे चैनल को SUBSCRIBE करना एंड नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर लेना। तो अब हम करते हैं वीडियो को शुरू। सबसे पहले तो बात करना चाहूंगा यहाँ पे आज की वीडियो के लाइक एम के बारे में, जो कि है 4000 लाइक्स का लाइक एम। I hope आप हमेशा की तरह कंप्लीट कर दोगे। एंड जिस gaming chair की आज मैं बात कर रहा हूँ, ये मुझे भेजी है CellBell ने एंड मेरे पास जो स्पेसिफिक चेयर आ जाइए वो है CellBell की ट्रांसफॉर्मर सीरीज की gaming chair. Now इसके अंदर अगर हम कलर ऑप्शंस की बात करें तो आपको ब्लैक, ब्लू, ग्रे, रेड इन सारे कलर ऑप्शंस के अंदर मिल जाएगी। तो अभी के लिए एक काम करते हैं, इसको अनबॉक्स करते हैं, इसके अंदर से देखते हैं हमको देखने को क्या क्या मिलता है, क्या जो यूजर मैनुअल है या फिर जो इंस्टॉलेशन मैनुअल है उसके अंदर सब कुछ ब्रीफली बता रखा है कि इसे इंस्टॉल करना कैसे, क्योंकि मैंने बहुत बार देखा है ऐसी चीजों में ना लोग इंस्टॉलेशन मैनुअल बिल्कुल खटारा बनाते हैं जिसका कोई काम नहीं होता, फिर बंदे ना जो फर्स्ट टाइम यूजर होते हैं इंस्टॉल करना कर पाते ही नहीं है उसको। तो देखते हैं इसकी कैसी है, तो इसको अनबॉक्स करते हैं, चलते हैं। चलो एक बार।
अबे भाई कहाँ चलेगा, मैं क्या बोलता था यार एक साल पहले।
gaming chair तो हम लोगों ने पूरी तरीके से बिल्ड कर लिया एंड मेरा एक्सपीरियंस भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा था। जो मैनुअल है वो बहुत अच्छी तरीके से बना रखी है लोगों ने, लिटरली एक भी चीज़ लिखी नहीं हुई थी, बट जो पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन थी ना, एक नंबर, मतलब कि बिल्कुल कोई इशू नहीं आएगा आपको इंस्टॉल करते हुए। वो मैंने आपको बता दिया होगा इंस्टॉल करते टाइम पे, जब मैंने इसे पूरा बिल्ड करा है ना, एक्सपीरियंस वाज सुपर। अब बात करते हैं यहाँ पे डिजाइन के बारे में। सबसे पहले डिजाइन देखो, आज से पहले मैं कभी भी gaming chair ओन नहीं करी, मैंने एक बार यूज करी है, वो भी किसी इवेंट में यूज करी होगी। इससे पहले जो मैं चेयर यूज कर रहा हूँ वो एक ऑफिस चेयर है, एपेक्स की तरफ से आती है, वो 6000 रुपये तक की खरीदी थी मैंने खुद, एंड वो मुझे डिसेंट लगती थी। मैं 2 साल से यूज़ कर रहा हूँ तो मेरी बैक पे भी ऐसा कुछ इशू कभी हुआ नहीं। मैं बहुत टाइम अपना पीसी के सामने निकालता हूँ, गेम्स खेल लेता हूँ, मूवी देख लेता हूँ और मेन काम अपना एडिटिंग वीडियोस का वो कर लेता हूँ, ठीक है। तो मेरा एज सच कभी भी बैक पेन हुआ नहीं, ठीक है, भगवान के भरोसे हुआ नहीं कभी। अब gaming chair का ना एक बहुत बड़ा मिथ है कि अगर आप लोग एक अच्छी gaming chair नहीं लेते हो या फिर अगर आप एक ऐसी gaming chair नहीं लेते हो ना जो कि थोड़ा जिसके अर्गोनॉमिक्स अच्छे हो, तो आपकी जो बैक होती है ना, इसकी बैंड बज जाती है। एंड ये सच बात है, इसकी बैंड बजती है। अभी के लिए जो इसका डिजाइन अप्रोच है वो बिल्कुल ही जैसे ट्रेडिशनल gaming chairs का होता है ना, मार्केट के अंदर मैंने बहुत सारी gaming chairs देखी हैं, ऑनलाइन भी देखी है, उनका यूजुअली सबका सेम ही रहता है, थोड़ी बहुत चीजें इधर उधर होती है, तो उसका भी काइंड ऑफ ट्रेडिशनल डिजाइन है, कोई भी चेंजेस नहीं है। इसका जो कलर स्कीम है वो काफी अच्छी लगी, थोड़ा कॉन्ट्रास्ट दे रखा है यहाँ पे, जैसे कि इस ग्रे के अंदर आपको ब्लैक भी देखने को मिलता है, तो वो एक अच्छा कॉन्ट्रास्ट बनाता है यहाँ पे। तो डिजाइन के मामले में मैं तो इसको, मुझे तो ठीक लगी, मुझे कोई ऐसा इशू नहीं लगा, बट थोड़ा ट्रेडिशनल वे है, सारी चेयर्स आजकल ऐसी बनती है, इसमें कोई इशू की बात नहीं है, ठीक है। क्वालिटी फॉर the price, जो हम इसके लिए प्राइस पे कर रहे हैं उस हिसाब से क्वालिटी is superb. मैंने लिटरली देखी है क्वालिटी इसकी, मैंने खुद बनाई है, मैंने एक एक चीज़ को अच्छे से फील करके देखा है एंड दिख रही है कि अगर आप इसके लिए एक स्पेसिफिक अमाउंट पे कर रहे हो तो उस हिसाब से इसकी क्वालिटी अच्छी लगी मुझे। जो gaming chair का मटेरियल होता है ना, it is actually very much important. Comfort level तो ठीक है, बट एक मटेरियल भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो इसके अंदर जो यहाँ पे मटेरियल यूज करा गया है वो है पीयू लेदर। ना जो पीयू लेदर होती है ना, पीयू लेदर, PU leather, समझ गए, पीयू लेदर। जो पीयू लेदर होती है ना, ये ऑब्वियसली आर्टिफिशियल लेदर ही होती है। इसके कुछ अच्छी चीज़ें भी होती है, कुछ बुरी चीज़ें भी होती हैं। सबसे पहली बात तो मैं आपको बताना चाहूँगा, इसकी कुछ बुरी चीज़ें बता देते हैं पहले, ठीक है। बुरी चीज़ में ये होती है कि ये ना ब्रीदेबल नहीं होती है। अब ब्रीदेबल नहीं होती है, इसका मैं आपको एग्जांपल बता देता हूँ। अब देखो, चेयर ऐसी चीज़ है, इस पर आप बैठते हो, ठीक है, आप उस पर बैठोगे, आप उस पर गेमिंग करोगे, लंबे लंबे घंटे बिताओगे चेयर पे, तो अगर उसका जो मटेरियल है वो ब्रीदेबल नहीं है ना, तो वहाँ पे आपको वो एरिया हॉट हो जाएगा। जैसे आप बैठे हो नीचे, आपका बैक वाले एरिया है, पीछे कोई ब्रीदिंग का कुछ मटेरियल है ही नहीं ना, तो वहाँ पे कुछ वो बिल्कुल गर्म हो जाएगा, आपको फील होगी वो गर्मी, फिर आपको उठ के थोड़ा रेस्ट करना पड़ेगा, तो आप वो ब्रीदेबल नहीं होता मटेरियल, पहली बात तो ये।
ऊपर से यहाँ पे अभी एक अच्छी बात भी बता देते हैं। अच्छी बात यह है कि ये साफ करना बड़ा आसान है, इसका साफ करने का ऐसा कोई इशू नहीं है। अगर आप जो रियल लेदर होता है ना, अगर उसके बाद पानी वानी डालोगे तो मे बी हो सकता है कि वो उसको एब्जॉर्ब कर ले, बट ये जो पीयू लेदर होता है क्योंकि आर्टिफिशियल है तो इसको साफ करना बहुत ही आसान है। तो अगर आप इसे पानी वानी भी कुछ गिराते हो ना, या फिर अगर आप साफ भी करना चाहते हो, ईजिली साफ हो सकता है। उसके बाद यहाँ पे इसकी एक और बुरी चीज़ कि ये जो पीयू लेदर वाली चेयर्स होती है ना, एंड ये मैं सिर्फ इसके रेफरेंस में नहीं बोल रहा, मैं इसके मैक्सिमम रेफरेंसेस में बोल रहा हूँ, क्योंकि मैंने खुद देखा है कुछ जो इससे भी सस्ती सस्ती चेयर्स आती है ना, उनके अंदर ये इशू देखने को मिलता है। इवन बहुत लोगों ने, आप लोगों ने एक्सपीरियंस करा होगा, मुझे बताओ कमेंट सेक्शन में, आप लोग तो काफी टाइम से यूज करोगे gaming chair, किस किस की चेयर के साथ ये हाल हुआ है वो बताना।
ये देखो, ये देखो महाशय को देखो बेटा, ऑप्टिमिस्टिक बनो, बट इतना भी नहीं कि तुमको ही अभी इतने टाइम बाद gaming chair मिली है यूट्यूब पे होने के बाद। तुम क्या एक्सपेक्ट कर रहे हो, तुम्हारे जो व्यूअर्स हैं वो gaming chair ओन करते होंगे? भाई वो खुद प्लास्टिक वाली चेयर पे बैठते होंगे।
इसके अंदर अच्छी बात यह कि इसके अंदर triple layered PU leather use करा गया है। ये नॉर्मल पीयू लेदर से अलग होगा, बट नॉर्मली जिसके अंदर पीयू लेदर यूज हुआ होता है या फिर वो सिंगल लेयर्ड होता है, मल्टी लेयर्ड नहीं होता है इसकी तरह, तो वो ना थोड़े टाइम बाद खराब होना शुरू हो जाता है। मतलब कि जहाँ पे आप बैठते हो, जो कि सबसे ज़्यादा ऐसा एरिया जहाँ पे जो यूसेज हो रही है उस जगह की, वहाँ से ना वो हटना शुरू हो जाएगा। जैसे कि अभी मैं यहाँ पे बैठा हूँ तो जो मेरा ये लैप वाला एरिया है, अगर इसमें कुछ होगा तो आगे आने वाले टाइम में सबसे ज़्यादा यहीं पे इफेक्ट करने वाला है।
नहीं होगा भाई, कुछ नहीं होगा। एक साल बहुत लंबा टाइम होता है। मैंने इसे एक साल रगड़ के लिए gaming chair को मतलब कि यूज़ करा है एंड कुछ नहीं होगा, टेंशन मत।
एक और अच्छी बात कि जो पीयू लेदर होता है ना, ये थोड़ा प्राइस में कम होता है when we compare to genuine leather. इसके अंदर आपको कलर ऑप्शंस काफी मिल जाते हैं, तो ये कलर्स देख रहे हो ना, ये कलर ऑप्शंस आपको आर्टिफिशियल लेदर के अंदर ही देखने को मिलते हैं। बाकी अभी मैं आपको लेकर चलता हूँ अपने फर्स्ट टाइम एक्सपीरियंस के बारे में, क्योंकि इसकी जैसे मैंने आपको बताया इसके अंदर बहुत अच्छी चीज़ें भी हैं, जैसे कि इसकी जो क्वालिटी है वो सुपर्ब लगी मुझे। इसकी जो प्लास्टिक है it is actually लग रहा है कि हाँ प्लास्टिक अगर यूज़ करी गई तो high quality grade plastic use करी गई। इसके जो इवन जो व्हील बेस है ना, जो व्हील्स होते हैं नीचे, ये इतने अच्छी क्वालिटी के लगे कि जो मेरी वो एपेक्स वाली चेयर थी ना, उसके कंपैरिजन में तो मैं कंपेयर भी नहीं कर सकता। इसके जो नीचे व्हील बेस है वो इतना बढ़िया है, वो इतने स्मूथ है, 360 रोटेशन करते हैं, मस्त है बिल्कुल, ठीक है। तो मैं आपको अपने फर्स्ट टाइम एक्सपीरियंस पे लेके चलता हूँ, तो चलते हैं।
तो ये है CellBell की transformer series gaming chair and मैं इसको पिछले एक साल से यूज़ कर रहा हूँ। एंड मैंने यहाँ पे एडिटिंग करी है बैठ के, मैंने यहाँ पे एनिमे को एंजॉय करा है, मैंने यहाँ पे मूवीज़ देखी है, गेम्स खेले हैं। एंड यहाँ पे कुछ कुछ चीज़ें हैं जो कि बुरी भी हैं, वो मैं आपको वीडियो के अंदर बताता हूँ अभी। तो सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे कि जो इसका ये मटेरियल आपको देखने को मिलता है, क्या ये अच्छा है? क्योंकि यूजुअली जो gaming chair, सस्ती गेमिंग चेयर्स होती है ना, उसके अंदर सबसे पहले जो ख़राब होना शुरू होती है चीज़ें वो यहीं से शुरू होती है, क्योंकि यहाँ पे आप सबसे ज़्यादा बैठते हो। तो यहाँ पे अभी तक कोई इशू नहीं मुझे देखने को मिला है, नहीं मुझे लगता है कि कोई इशू देखने को मिलने वाला है। तो ये इसका सबसे बेस्ट पॉइंट लगा मुझे। ये इजी टू क्लीन है, इस पर आप पानी डाल के साफ करोगे कपड़े से कुछ नहीं होने वाला, पूरी चेयर पे आपको सेम ही टाइप का मटेरियल मिलता है। तो ये एक और इसका प्लस पॉइंट है जो कि मैंने आपको पीयू लेदर के बारे में बता ही दिया है। इसका जो लंबा सपोर्ट है ये एक अलग लेवल का कंफर्ट लेवल देता है इसको। यहाँ पे आपको पीछे स्ट्रैप्स मिलेंगे अगर आपको ये लंबा सपोर्ट को रिमूव करना है, बट आप क्यों ही रिमूव करोगे वो अलग क्वेश्चन है। तो ये है वो हेडरेस्ट जो कि आपको यहाँ पे मिलता है, आप इसको यहाँ पे नॉर्मली ऐसे लगा सकते हो स्ट्रैप की हेल्प से। तो अब मैं बात करने वाला हूँ यहाँ पे gaming chair के स्टिचेस के बारे में। ये जो आप देख रहे हो ना स्टिचेस, इसके बारे में बात करते हैं। जब भी आप gaming chair को अपने बॉक्स से बाहर निकालो ना, अपने नहीं मतलब कि gaming chair के बॉक्स से बाहर निकालो ना, आपको यहाँ पे स्टिचेस को चेक करना है कि यहाँ पे किसी तरीके से कुछ निकला तो नहीं हुआ, because ये आपको आगे चल के बहुत बड़ा इशू क्रिएट कर सकता है। तो इस gaming chair के अंदर मुझे ऐसा कुछ भी देखने को नहीं मिला, तो अगेन ये काफी अच्छी बात है। आपको यहाँ पे ये जो आर्मरेस्ट मिलते हैं ये एडजस्टेबल है, जैसे कि आप देख सकते हो। यहाँ पे आपको क्लिप मिलेगी, इसको आपको ऐसे प्रेस करना है एंड ये ऐसे ऊपर नीचे हो जाते हैं। इनको इन्होंने बोला है 3D armrest. एक बुरी चीज जो कि मुझे यहाँ पे एक साल के अंदर बहुत ज्यादा फील हुई वो ये है कि यार ये और सॉफ्ट बन सकता था, ये बहुत हार्ड है। एंड यहाँ पे जब हाथ रेस्ट होता है ना तो लिटरली वो दुखता है। अगर आप लॉन्ग टर्म में इसको यूज करने वाले हो तो यार ये और सॉफ्ट हो सकता था, ये मुझे इसका सबसे बड़ा डिसअपॉइंटमेंट लगा। उसके बाद ये जो gaming chair है ये 170 डिग्री टिल्ट भी हो जाती है, तो ये भी काफी अच्छी बात है। अगर आपको सोना वोना भी है तो आप सो भी सकते हो उसके ऊपर। बट एंड एक और चीज की यहाँ पे ये पूरी 360 डिग्री भी रोटेट हो जाती है, तो ये भी काफी अच्छी बात है इस gaming chair की। तो यहाँ पे आपको हाइट एडजस्टमेंट का भी ऑप्शन मिलता है to 5 feet to 5.8 feet. इसका जो ये व्हील बेस है ये बहुत स्ट्रॉन्ग है, काफी अच्छी क्वालिटी की स्टील से ये बना हुआ है। क्योंकि मेरी जो पहली वाली चेयर थी उसके जो व्हील थे ना वो लिटरली टूट गए थे, जमीन में गड़ गए थे वो, बट इसके अभी तक बने हुए हैं। एक साल है मैंने इसको दबा के घुमाया है, इसको आगे पीछे करा है एंड इनको अभी भी कोई फर्क नहीं पड़ा है, तो ये काफी अच्छी बात है। एंड यहाँ पे इस चेयर को टिल्ट करने के लिए आपको जो लेवर दिख रहा है ना, इसको आपको ऊपर की तरफ पुश करना है एंड उसके बाद ये टिल्ट हो जाएगी। कंफर्ट लेवल की बात करें तो यहाँ पे मैंने इसको एक साल से भी ज्यादा यूज करा है एंड मुझे लग रहा था कि मेरी बैक की बैंड बच जाएगी, बट ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। मुझे काफी मिथ्स मैंने सुने थे कि अगर आप gaming chair को यूज करते हो तो आपकी बैक की बैंड बच जाती है, बट मुझे ऐसा कुछ फील नहीं हुआ, तो आपको ये चीज़ भी बता रहा हूँ। ओवरऑल जो मेरा फर्स्ट टाइम एक्सपीरियंस था gaming chair के साथ, being a first time user, वो काफ़ी अच्छा था। मुझे लग रहा था कि यार बहुत ज़्यादा इशूज आएंगे, बट ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, बहुत स्मूथ गया सब कुछ। एंड आप इसको डेफिनेटली परचेज कर सकते हो। एंड ये मेरे एक साल के रिव्यू के बाद मैं आपको बता रहा हूँ, एंड मैं इसलिए बता रहा हूँ जिसकी वजह से आपका पैसा खराब ना हो किसी और gaming chair में डाल के। आप इसको मेरे एक साल के यूज़ के बाद जो भी चीज़ें मैंने फील करी वो आपको बता दी हैं। तो ये है इनकी वेबसाइट एंड ये है CellBell की ट्रांसफॉर्मर सीरीज gaming chair. ये 18,000 रुपीज़ तक की मिल रही है, बट जहाँ तक मुझको याद है इसका प्राइस एक साल पहले बहुत कम था। पता नहीं इन लोगों ने 18,000 क्यों कर दिया है। भाई थोड़ा प्राइस कम करो CellBell, value for money product तुम नहीं रहोगे उसके बाद।
तो मुझे लगता है कि आपको ये जो मेरा फर्स्ट टाइम एक्सपीरियंस था gaming chair के साथ वो पसंद आया होगा। अगर आपको अमेजन से परचेस करना है तो नीचे दिए लिंक से परचेस कर सकते हो। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो so please like, subscribe and share, and as always I will see you in next video. Thank you guys and bye bye.